दोस्तों, आज की एक स्पेशल टॉपिक में हम जानेंगे सिम्टम ऑफ स्काबिस, एक स्किन डिजीज के बारे में हम बातचीत करेंगे। ये स्किन डिजीज कब होता है और कैसे होता है उसके बारे में हम आज डिस्कशन कर, करें, करेंगे। उसके पहले हम जान लेते हैं स्काबिस, उसको वो इंग्लिश वर्ड है, उसको हिंदी में क्या, क्या बोलते हैं? खाज। खाज क्या है? खुजली। जो बदन में हम खुजलाते हैं, कभी-कभी खुजलाते हैं, वो कैसे होता है, क्यों होता है, वो जीवाणु कैसे हमारे अंदर आता है और किस तरह इसका इलाज होता है, उसके बारे में हम डिटेल में बोलते हैं। देखिए स्क्रीन के ऊपर एक देखिए एक कीट है, ये कीटाणु है। ये कीटाणु का नाम है सार्कोटिस स्कैबी। ये जो कीटाणु है, ये कीटाणु अगर शरीर में फैल जाता है तो खुजली होता है और खाज हो जाए होता है। इसको होने से कभी-कभी हमारा बदन में होता है, कभी-कभी जननांग में होता है, कभी-कभी, ए, पीठ के नीचे होता है, कभी बच्चे के में होता है, कभी बुजुर्ग आदमी में होता है। ये जीवाणु जब स्प्रेड होता है, ये चर्म, चर्म के नीचे भाग में ये रहता है। देखिए स्क्रीन के ऊपर मैं दिखा दिया हूं। देखिए स्क्रीन के नीचे एक ये जो कीटाणु है, जो स्कारकोटिस स्कैबी है, वो जब फैलता है उसका एक मीट बोलते हैं, मीट, उसको मीट भी बोलते हैं इंग्लिश में, उकुनी भी बोलते हैं। वो जब चर-, चर्म के नीचे के भाग में अंडा देके, जो फीमेल स्कारकोटिस है, जो कीटाणु है, वो जब अंडा देता है तब हमारा बदन में खुजली होता है। ठीक है, ये जब फैलता है तब खुजली होता है, बार-बार खुजली होता है और रेड जैसा हो जाता है और फैल जाता है। ये, ये जब कीटाणु हमारे संस्पर्श से आते हैं, किसी को अगर खुजली हुआ है उसके संस्पर्श में हम आ जाते हैं, तब ये कीटाणु हमारे अंदर प्रवेश करता है और ये 24 से 48 घंटा में असर दिखाता है और हम हमारे का अंदर आ जाता है, वो खुजली होता है। कैसे आता है? इम्यूनिटी पावर अगर हमारा कम होता है तभी वो आता है और हमारा चर्म के नीचे के भाग में वो कीटाणु फैलता है और सारा बदन में होता है। कभी-कभी हमारा वस्त्र खोलने से रात के टाइम में ज्यादा खुजलता है। वो जो फीमेल कीटाणु है, जो स्कारपोटिस का भी नाम का ये कीटाणु है, वो जो उसका फीमेल कीटाणु है, जब चर्म के नीचे में अंडा दे दे के घूमता है तब ज्यादा खुजलता है। इसका इलाज के बारे में जानते हैं, इसको कैसे मिटाए उसके बारे में हम डिटेल में और एक वीडियो में मेडिसिन के बारे में हम लाएंगे, इसको कैसे इलाज करेंगे। आज के लिए हम एक घरेलू उपचार के बारे में बोलते हैं। घरेलू उपचार क्या होता है? थोड़ा उसुम पानी करना है। उसुम पानी में थोड़ा नीम का पत्ता, नीम का पत्ता छड़ा देना है, खोल देना है, उसको पकाना है। पका के जब नहाएंगे वो खुजली वाला बदन के में लगाना पड़ेगा और लगाने से जो कीटाणु हमारे अंदर प-, प्रवेश किया है वो कीटाणु कुछ मात्रा में कम होता है। और मार्केट में हम मेडिसिन सब जाते हैं तो बहुत प्रकार के मेडिसिन होते हैं, उसके बारे में हम डिटेल में वो एक एक दवाई के बारे में स्किन का बताएंगे। लेकिन जो साबुन आता है कीटोकोनाजोल और क्लोट्रिमाजोल वो भी लगा, लगा पाएंगे। और एक दवाई आता है पाउडर में भी आता है और ऑयल में भी बेस में आता है, पेरिथाइन ऑयल में भी आता है, और एक गामा बेंजीन आता है, गामा बेंजीन दो स्क्रीन में मैं दिखाता हूँ, गामा बेंजीन हेक्साक्लोराइड, वो भी मेडिसिन हम लगा सकते हैं। कुछ दवाई भी है उसके बारे में भी हम डिटेल में बताएंगे, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आज इतना ही। अ, अगर आपको ये टॉपिक अच्छा लगा तो आप लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। आज के लिए इतना। दूसरे टॉपिक में हम लाएंगे उसके मेडिसिन के बारे में, कैसे इसका भी अच्छा होता है। धन्यवाद।